दोस्तों, आपदा को अवसर में कैसा बदला जाए, ये कोई छत्तीसगढ़ियों से सीखे। अभी कुछ दिन पहले आप लोगों ने देखा होगा कि छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव जिले की फूलबासन यादव ने केबीसी में 50 लाख रुपए जीते। और यही नहीं, उन्होंने ये बात भी कहा कि असली मज़ा पैसा कमाने में नहीं है, असली मज़ा दूसरों के लिए कुछ करने में है। और उन्होंने कई जन कल्याणकारी अपने जीवन में काम किए हैं और कई राष्ट्रीय स्तर के पुरस्कार भी जीते हैं। और उसके कुछ ही समय बाद, उसके कुछ ही समय बाद जगदलपुर की एक महिला ने केबीसी में एक करोड़ रुपए जीते। तो इस तरह से छत्तीसगढ़ का नाम तो हो ही रहा था, इस तरह से तो छत्तीसगढ़ का नाम हो ही रहा था, लेकिन अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ की मशहूर पांडवानी गायिका तीजन बाई के ऊपर फिल्म बनाने की बातें जब से चल रही है, तब से छत्तीसगढ़ का गौरव सातवें आसमान पर पहुंच गया है और छत्तीसगढ़ इस कोरोना काल में और भी ज़्यादा चमकदार हो रहा है। छत्तीसगढ़ का नाम आज जगह जगह हो रहा है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि तीजन बाई है कौन। दोस्तों, तीजन बाई छत्तीसगढ़ में लोक कला की एक परंपरा है पांडवानी गायिका, जिसमें महाभारत को खड़े होकर गाया जाता है और महाभारत को लगातार गा गा कर बताया जाता है। और इस तरह से गायन वाली भारत की सबसे पहली मशहूर गायिका तीजन बाई ही है, जिन्होंने अपनी कला का लोहा केवल भारत देश में ही नहीं बनवाया, संसार के अलग अलग भागों अलग अलग देशों में मनवाया। और japan में तो जब तीजन बाई ने अपने पांडवानी का जब रंग बिखेरा था ना, तो उसे देखकर अच्छे अच्छे लोग भौचक्के रह गए। और आज भी japan में तीजन बाई का ये प्रस्तुति को याद किया जाता है। japan में आज भी इसके लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है। और दोस्तों, आजकल Bollywood में एक परंपरा ही चल रही है कि ज़्यादातर फिल्में ज़्यादातर फिल्में पर्सनल लाइफ पर बनाई जा रही है, लोगों की बायोग्राफी पर बनाई जा रही है। और जब इतने सारे लोगों की बायोग्राफी लिखी जा रही है तो छत्तीसगढ़ की तीजन बाई का कैसे पीछे रहती। छत्तीसगढ़ के तीजन बाई पर भी एक फिल्म बन रही है, जिसमें तीजन बाई की भूमिका खुद Vidya balan निभा रही है। और तीजन बाई ने अपना ज़्यादा समय अपने नाना के यहाँ व्यतीत किया और वो पांडवानी गायिका अपने नाना से महाभारत सुन सुन कर ही सीखी है। मतलब उनके पांडवानी पर उनके नाना के महाभारत का बहुत तगड़ा असर है। तीजन बाई को पूरा महाभारत कंठस्थ याद है, तो इसलिए उनके नाना की भूमिका Amitabachchan निभा रहे हैं। और दोस्तों, ये तो छत्तीसगढ़ के लिए खुशी की बात है ही, लेकिन एक बहुत बड़ा आश्चर्य वाली बात भी आपको बता दूं, जब Vidya balan ने तीजन बाई से कहा था कि मैं आपके घर आ रही हूँ और वहाँ पर कुछ छत्तीसगढ़ी भाषा भी सीखूंगी और आपके जीवन के बारे में कुछ जानना भी चाहूँगी, तो तीजन बाई ने साफ साफ कह दिया कि नहीं, आपको मेरे घर आने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग बाहर ही मिल लेंगे। जनरली ये होता है कि जब कोई स्टार घर आता है तो लोग एकदम से तैयारी करने लग जाते हैं, एकदम इनवाइट करते हैं, लेकिन इन्होंने क्या कहा कि हम बाहर ही मिल लेंगे। तो ये भी एक अलग ही बात है। और दोस्तों, तीजन बाई के बारे में कुछ और बता दूं आपको, तीजन बाई को सन 2003 में पद्म भूषण पुरस्कार मिला था और 2019 में पद्म विभूषण पुरस्कार से नवाजा गया था। तो दोस्तों, अगर आपको भी गर्व है राजनांदगांव जिले की फूलबासन देवी पर, अगर आपको भी गर्व है durg जिले के ganiyari गांव की teejan bai पर, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए। और दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो देखकर खुशी हो रहा है तो खुशी को अपने पास मत रखिए, इस खुशी को और जगह शेयर कीजिए। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए और इसी तरह एक रोचक और जन कल्याणकारी विचारों के साथ।